मित्रों, देवउठनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु उठते हैं और हर सच्चे भक्त की मनोकामना को पूर्ण करते हैं। लेकिन आपको भगवान को प्रसन्न करने का सही तरीका याद होना चाहिए। आज मैं आपको हल्दी का एक ऐसा उपाय बताऊंगा जो किसी भी रंक व्यक्ति को राजा बनाने की शक्ति रखता है, गरीब को अमीर बनाने की शक्ति रखता है, पैसे को चुंबक की तरह खींचने की शक्ति रखता है। आपको देवउठनी एकादशी के दिन हल्दी की एक गांठ लेना है, उसे अपने भगवान के मंदिर में रखना है। एक मंत्र का जाप करना है, ओम हिम क्लीम भगवान विष्णु। क्या मंत्र है, ध्यान से सुनिए। ओम हिम क्लीम भगवान विष्णु मनोकामनाएं पूर्णाय नमः स्वाहा। इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। आंखों को बंद करना है। आपके मन में जो भी मनोकामना है, जो भी इच्छा है, मांग लेना है, सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएगी। अब उस हल्दी की गांठ को उठाकर अपनी तिजोरी में रख देना है, जहां पर आप धन पैसा रखते हैं। जब तक वो गांठ आपकी तिजोरी में रहेगी, पैसा घर में चुंबक की भांति खींचा हुआ चला आएगा। जो भी नया कार्य करोगे उसमें लाखों करोड़ों का मुनाफा होगा। अगर आपके सर पर कर्ज है तो उतरने लगेगा, पैसा घर में चारों तरफ से आने लगेगा। अद्भुत उपाय है, उपयोग कीजिए, लाभ लीजिए।